नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, हम लोग यूपीटेट प्राइमरी मैथ्स का कोर्स कवर कर रहे हैं। इसी क्रम में हमने कई वीडियोस बना दिए हैं, अपलोड कर दिए हैं और कई वीडियोस अभी बनाने बाकी हैं। दोस्तों, उसके लिए अगर आप वो पुराने वीडियो देखना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रखा है मैंने, आप वहां से मैथ्स का पूरा full course देख सकते हैं। ठीक है, आज यूपीटेट प्राइमरी मैथ्स में हम लोग आगे बढ़ेंगे और आज पढ़ेंगे percentage, प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे प्रतिशत। तो दोस्तों सबसे पहले बता दूं, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और लाइक जरूर कर दीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का चैनल, आज का वीडियो टॉपिक है percentage. चलिए देखिए, दिख रहा होगा आपको, ठीक है। percentage क्या होता है सबसे पहले ये समझ लीजिए। प्रतिशत, प्रति प्लस शत, प्रत्येक सौ में से एक। मान लीजिए कोई सौ चीज़ें दी हुई हैं और उनमें से दस चीज़ें सेलेक्ट कर ली, तो वो दस चीज़ें सौ के सापेक्ष क्या हुई, दस प्रतिशत। जैसे देखिए, सौ में से एक, एक बटे सौ या एक प्रतिशत, सौ में से दस, दस बटे सौ या दस परसेंट। अगर सौ में से दस चीज़ें ले ली तो वो हो गई दस परसेंट। अगर सौ में से बीस चीज़ें हमने कलेक्ट कर ली तो वो हो गई बीस परसेंट। नीचे जो हर में होगा, देखिए हर में हमेशा हम सौ, मतलब कुल जो होगा वो सौ, सौ माना जाएगा। ठीक है, प्रतिशत ऐसी भिन्न है जिसका हर सौ होता है तथा अंश सौ में से लिया गया हिस्सा या भाग। जैसे मान लीजिए अगर हम बोल दें कि पचास परसेंट, ठीक है, पचास परसेंट बोल दें तो पचास क्या है, पचास हिस्सा है सौ का, ठीक है, पचास हिस्सा है सौ का, ठीक है। ये तो समझ गए कि कोई कुल में से कोई भाग लेना उसका प्रतिशत कहलाता है। जब अगर सौ चीज़ें हैं, अगर हमने पचास चीज़ें उसमें से सेलेक्ट की तो वो पचास प्रतिशत कहलाएगी। देखिए फिर से एक बार परिभाषा पढ़िए, प्रतिशत ऐसी भिन्न है जिसका हर सौ होता है तथा अंश सौ में से लिया गया हिस्सा या भाग। चलिए आगे देखते हैं, आगे आपके और समझ में आएगा। चलिए ये देखिए, देखिए प्रतिशत को भिन्न में बदलना, प्रतिशत को भिन्न में कैसे बदलेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये देखिए, प्रतिशत को भिन्न में हम कैसे बदलेंगे, प्रतिशत को भिन्न में कैसे क्या करते हैं, देखिए चार परसेंट दिया हुआ है, ठीक है, अब चार परसेंट को हम भिन्न में कैसे बदलेंगे, चार बटे सौ कर दीजिए, ठीक, चार बटे सौ कर दिया। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, चार एकम चार और नीचे पच्चीस आ जाएगा। देखिए हमने क्या कर दिया, प्रतिशत को भिन्न में बदल दिया। है एकदम आसान। अगला करके देखिए, बीस परसेंट को बीस बटे सौ, हर हमेशा सौ, ये प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे, बटे में सौ आ जाएगा। बीस बटे सौ, एक बटे पाँच, बीस एक कम बीस, बीस बटे बीस पंचे सौ। चलिए अगला देखिए, चालीस देख लीजिए, चालीस बटे सौ, ये है भिन्न में बदल रहे हैं हम प्रतिशत को, प्रतिशत दिया है और भिन्न में बदल रहे हैं, ठीक है। चालीस, एक जीरो एक हटा, एक जीरो ये, दो दूना चार, दो पंचे दस, ये बदल गया भिन्न में। पचास परसेंट को देख लीजिए, पचास बटे सौ, पचास एक कम पचास, पचास दूना सौ, ये बदल गई प्रतिशत को भिन्न में बदलना। इस तरह हम लोग प्रतिशत को भिन्न में बदलते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए अब अगला क्या दिया, भिन्न को प्रतिशत में बदलना। भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदलेंगे ये भी देख लीजिए, जैसे एक बटे दस दिया हुआ है, ठीक है। अब हमने क्या बताया था, हर में हमें सौ रखना होता है प्रतिशत में, ठीक है। तो अब हम सौ कैसे रखेंगे, सौ नीचे कैसे हम ला पाए, देखिए क्या करते हैं, हम ऊपर और नीचे दोनों में सौ का गुणा कर दीजिए। देखिए सौ का हमने गुणा कर दिया, ठीक है, दिख रहा है आपको। अब इसको क्या कर दीजिए, सौ का गुणा हो गया, अब सॉल्व कर लीजिए, दस दहम कट गया, दस बटे सौ, ठीक। अब देखिए हर में सौ आ गया, तो हर में सौ आ गया तो दस प्रतिशत हो गया। अगर हर में सौ आ जाए तो आप प्रतिशत लिख सकते हैं। तो ये हो गया भिन्न को प्रतिशत में बदलना। अगला देख लीजिए, एक बटे पच्चीस है, एक बटे पच्चीस, ऊपर नीचे दोनों में सौ का गुणा कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए पच्चीस चौको सौ, चार बटे सौ आ गया। अब देखिए नीचे सौ आ गया तो ये चार प्रतिशत हो जाएगा, ठीक। ये समझ गया, बहुत ही आसान है। एक बटे पच्चीस है तो चार परसेंट आ गया। अब देखिए तीन बटे चार है, तीन बटे चार, इसको क्या भिन्न को प्रतिशत में हम चेंज कर रहे हैं, तो सौ से फिर से गुणा कर दीजिए। अब ये कट गया, ठीक। देखिए चार और पच्चीस चार और ये चार एक कम चार और चार से इसको सौ को काटेंगे तो पच्चीस आएगा। अब ऊपर ऊपर गुणा पच्चीस तिया पचहत्तर, पचहत्तर बटे सौ, तो नीचे सौ आ गया तो ये पचहत्तर परसेंट हो गया, ठीक है, दिख रहा है आपको। चलिए सात बटे पाँच को देख लीजिए, सात बटे पाँच, सौ का ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए, ठीक, पाँच बीस आ जाएगा, बीस सत्ते एक सौ चालीस बटे सौ, ठीक, नीचे सौ आ रहा है, ठीक है, दिख रहा है आपको, तो एक सौ चालीस परसेंट हो जाएगा, ठीक है। ये समझ गए आप, प्रतिशत को भिन्न में बदलना और भिन्न को प्रतिशत में बदलना, ये दोनों आप एकदम अच्छे से सीख गए। नहीं सीख पाए तो दोबारा से वीडियो देख लीजिए, आप और अच्छे से सीख जाएंगे। चलिए इसके आगे बढ़ते हैं हम।
इसके आगे देखिए क्या लिखा है, प्रतिशत को दशमलव में बदलना। प्रतिशत को दशमलव में कैसे बदला जाएगा ये आप देख लीजिए। देखिए चौबीस परसेंट दिया हुआ है, प्रतिशत को दशमलव, देखो ये percentage दिया है तो हम नीचे सौ बढ़ा लेते हैं। अगर प्रतिशत हटाया एक बटे सौ नीचे बढ़ा लिए, सौ नीचे बढ़ा लिए। जैसे इसमें देखिए हमने क्या किया था, ये देखिए नीचे सौ आ रहा था, नीचे सौ आ रहा था तो हमने सौ हटा के प्रतिशत लगा दिया। अब अगर प्रतिशत लगा है तो प्रतिशत हटा के नीचे सौ लगा दे। अब देखिए नीचे दो जीरो दशमलव दो जीरो आ रहा है, ठीक है, वन हंड्रेड लिखा हुआ है, ऊपर चौबीस है, तो नीचे दो जीरो तो ऊपर दो अंकों के बाद दशमलव लगा दीजिए। देखिए आ गया, प्रतिशत को दशमलव में बदल दिया है, आसान। देखिए अट्ठाईस को करके देख लीजिए, अट्ठाईस percentage है, percentage हटाया, सौ नीचे बढ़ाया। अब दो दशमलव देखिए दो जीरो है नीचे तो ऊपर दो अंकों के बाद दशमलव लगा दीजिए, हो गया जीरो दशमलव अट्ठाईस। अब पाँच परसेंट देखिए, पाँच बटे सौ, ठीक है, पाँच बटे सौ। अब इसको क्या देखिए नीचे दो जीरो है तो ऊपर दो अंकों के बाद लगाना, लेकिन यहाँ एक अंक है तो अपने आप से एक जीरो बढ़ा के दो अंक बना लीजिए और दशमलव लगा दीजिए, आ गया जीरो दशमलव जीरो पाँच, है आसान। अगला देखिए सत्तावन बटे सौ, ये percentage हटाया, नीचे सौ लगाया। देखिए अब ऊपर दो अंक हैं तो दो अंकों के बाद लगा दीजिए। ये हो गया प्रतिशत को दशमलव में बदलना, बहुत ही इजी वे में, ठीक है। अब दशमलव को प्रतिशत में कैसे बदला जाए, देखिए पॉइंट फोर है, ठीक है, पॉइंट फोर है, तो अब पॉइंट फोर है तो देखिए एक अंक के बाद लगा है तो हम इसको एक अंक के बाद लगा है तो एक जीरो नीचे बढ़ा लीजिए, दस हो गया, ठीक है। और लेकिन हमें प्रतिशत में बदलने के लिए नीचे कितना चाहिए होता है, हमें नीचे सौ चाहिए होता है, तभी तो हम प्रतिशत लगा पाते हैं। तो क्या करें, देखिए अगर हम नीचे दस में से दस का गुणा कर दे तो सौ आ जाएगा, लेकिन अगर नीचे करेंगे तो हमें ऊपर भी करना पड़ेगा। तो ऊपर आ गया चालीस, नीचे आ गया सौ, ये हो गया चालीस प्रतिशत। देखिए दशमलव को प्रतिशत में बदल दिया, है बहुत आसान, एक बार आप अच्छे से समझ लेंगे तो आ जाएगा। चार देखिए पॉइंट फोर लिखा है तो पॉइंट हटाया, नीचे दस बढ़ा लिया, एक जीरो वाली संख्या बढ़ा ली, एक जीरो दस, चार बटे दस हो गया। अब नीचे हमें करना है सौ, तो दस दहम सौ होता तो दस से गुणा कर दिया, दस से ऊपर नीचे करेंगे तो ऊपर भी करना पड़ेगा, तो हमने ऊपर भी कर दिया नीचे भी कर दिया, चालीस बटे सौ हो गया तो चालीस percentage हो गया। अब पॉइंट टू फाइव, देखिए पॉइंट टू फाइव है तो अगर ये दशमलव हटाएंगे, देखिए दो अंक के बाद लगा है तो नीचे दो जीरो बढ़ेंगे एक के साथ, ठीक है। अब देखिए अब पच्चीस बटे सौ, ठीक है, अब नीचे हमें सौ चाहिए, हमें नीचे सौ चाहिए ही, तो सौ तो इसमें रखा ही है, तो सीधा पच्चीस परसेंट कर दिया हमने, ठीक है, है आसान। अब देखिए पॉइंट तिरासी दिया हुआ है, ठीक है, अब ये पॉइंट हटाएंगे तो नीचे एक दो, दो अंकों के बाद लगा है तो दो जीरो बढ़ा दिए। अब नीचे हमें सौ चाहिए ही, तो हमें कुछ नहीं करना, सीधा तिरासी परसेंट लिख दिया। अब देखिए दो दशमलव पाँच लिखा हुआ है तो पॉइंट हटाएंगे, ये पॉइंट हटाया, देखिए एक अंक के बाद लगा हुआ है, ठीक है ना, एक अंक के बाद लगा तो नीचे दस ही, एक ही जीरो बढ़ पाएगा। अब हमें क्या करना है, हमें नीचे करना है सौ, तो हमें क्या करना पड़ेगा, दस से गुणा कर दिया, ऊपर भी दस से गुणा कर दिया, तो ऊपर हो गया ढाई सौ, नीचे हो गया सौ, ठीक है आसान। अब ऊपर ढाई सौ हो गया, नीचे सौ, हमें सौ ही चाहिए, तो ऊपर जितना लिखा है उसको percentage बोल दीजिए, हो गया। आसान है कि कठिन है बताइए। चलिए ये तो बहुत ही आसान चीज़ है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अब क्या लिखा, किसी राशि का दिया हुआ प्रतिशत ज्ञात करना, तो 500 का 15% ज्ञात करना है आपको, तो 500 लिखा, अब 15% गुणे, हमने क्या बताया था पिछले वीडियो में, का का क्या मतलब है, गुणा 15%, 15% का मतलब पंद्रह बटे सौ, सिंपल सा है। अब ये देखिए एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक कट गया, तो पंद्रह पचे पचहत्तर आ गया, पाँच सौ का पंद्रह परसेंट पचहत्तर है, बहुत सा आसान है। चलिए अगला देखिए, डेढ़ सौ का देख लीजिए, डेढ़ सौ गुणे पचास परसेंट, ठीक, एक जीरो ये काटा, एक जीरो ये काटा, एक जीरो ये, एक जीरो, पंद्रह पचे पचहत्तर, ये भी पचहत्तर आ गया, डेढ़ सौ का पचास परसेंट पचहत्तर। अब सैंतालीस सौ अट्ठावन का तीस परसेंट देख लीजिए, तीस बटे सौ, ठीक, एक जीरो ये काटा, एक जीरो ये काट दिया। अब ये नीचे एक जीरो नहीं कट रहा है तो इसको पड़ा रहने दीजिए, इसको पहले मल्टीप्लाई कर लीजिए, आठ त्रिक चौबीस और तीन पचे पंद्रह दो सत्रह, एक सात तिया इक्कीस एक बाईस, दो तीन चौक बारह दो चौदह, ठीक है। अब एक देखिए नीचे दशम एक जीरो बच रहा है, तो एक अंक के बाद लगा दीजिए दशमलव, ये आ गया आपका सैंतालीस सौ अट्ठावन का तीस परसेंट आ गया, ठीक है, चौदह सत्ताईस दशमलव चार, ठीक है। ये तो एकदम समझ गए, प्रतिशत को दशमलव में बदलना, दशमलव को प्रतिशत में बदलना, किसी राशि का दिया हुआ प्रतिशत ज्ञात करना, बहुत ही आसानी है, बहुत आसान से समझ गए होंगे। चलिए अब थोड़ा आगे देख लीजिए, एक बिंदु और है इसमें, ये देखिए क्या लिखा हुआ है, एक राशि का दूसरे राशि के सापेक्ष प्रतिशत के रूप में लिखना, ठीक है। मतलब कोई राशि दी हुई है और दूसरी राशि के सापेक्ष आपको उसका प्रतिशत निकालना। देखिए जैसे क्या लिखा है, पाँच में चार कितने प्रतिशत, मतलब कुल है पाँच और उसमें से चार बताना है कि वो कितने प्रतिशत। तो सबसे पहले जितना निकालना है उसको ऊपर रख लीजिए चार, और बटे में रख लीजिए कुल को, कुल कितना है यहाँ पर पाँच है कुल, ठीक है। अब और सौ से गुणा कर दीजिए तो आएगा प्रतिशत। अब पाँच एकम पाँच, ऊपर भाग दिया तो आया बीस, बीस चौको अस्सी, उत्तर आ गया आपका अस्सी। कितना आसान है। हमेशा कुल को नीचे रखिए, याद रखिए जितना भी कुल होगा, टोटल होगा, टोटल को नीचे और जितने का निकालना है उसको ऊपर। अब देखिए बीस में बारह कितने प्रतिशत है, तो बारह का निकालना है और बीस है टोटल, ठीक, कर दीजिए हंड्रेड से गुणा, बीस पंचे सौ, बारह और पंचे साठ। देखिए है आसान, कितना आसान है, आप तो ये समझ ही नहीं पा रहे कि तो बहुत ही आसान चैप्टर, एक बार ध्यान से आपने देख लिया तो बहुत आसान है। चलिए अगला देखिए, पैंतीस एक सौ पाँच का कितने प्रतिशत, एक सौ पाँच टोटल है और पैंतीस का निकालना है सौ, ठीक। अब देखिए पैंतीस तिया एक सौ पाँच, सौ बटे तीन, ठीक। अब इसको डिवाइड कर लीजिए, तैंतीस दशमलव तैंतीस प्रतिशत। अब इसको डिवाइड करके देख लीजिएगा, तैंतीस दशमलव तैंतीस प्रतिशत उत्तर आ गया। पैंत एक सौ पाँच का तैंतीस दशमलव तैंतीस प्रतिशत, इतना आसान है, आप समझ गए, बहुत ही आसान। अब दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, गणित की परीक्षा में पलक ने तीस में से चौबीस अंक प्राप्त किए, उसे कितने अंक प्रतिशत अंक प्राप्त हुए। ये आपको खुद से हल करना है और इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों ये है आपके लिए एच डब्ल्यू। दोस्तों मैंने इतना पढ़ा दिया, अब आपको अगर नहीं समझ में आया तो आप दोबारा से वीडियो देखिए, आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा ही आएगा, ठीक है। अगर आपको समझ में आ गया है तो इस प्रश्न का उत्तर जरूर दीजिएगा। अगर आप लोग इस प्रश्न का उत्तर नहीं देते तो मैं समझूंगा आपको समझ में नहीं आया है, इसलिए आप वीडियो को दोबारा से देखिए, ठीक है दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।